हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सबका एग्री इंफॉर्मेटिक्स की ऑनलाइन क्लास में। अभी हम इस जो हमारा एग्री इंफॉर्मेटिक्स सब्जेक्ट है उसमें एग्रीकल्चर से रिलेटेड जो पार्ट है उस पर डिस्कशन कर रहे हैं। तो आज एक नए टॉपिक के साथ हम डिस्कशन शुरू कर रहे हैं, Agriculture Expert System। एक थोड़ी सी मैं गुजारिश करना चाहूँगा कि आपका सिलेबस थोड़ा वाइड है तो उसको अपने एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू को देखते हुए थोड़ा फास्ट चल रहे हैं, तो कई बार कोई वर्ड मिस प्रोनाउंस हो जाता है तो प्लीज़ उसको करेक्ट कर लें। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं टॉपिक को, Agriculture Expert System। तो जैसे कि डायग्राम से शो हो रहा है, स्लाइड से शो हो रहा है कि एक ऐसा सिस्टम होगा जिसमें कुछ एक्सपर्ट्स हैं जो अपनी नॉलेज है वो शेयर करेंगे, जो कि एक्सपर्ट नहीं है या ले, लेस नॉलेजेबल पर्सन है, उनके साथ अपनी इंफॉर्मेशन को क्या करेंगे, शेयर करेंगे कंप्यूटराइज सिस्टम के द्वारा, आईटीसी के द्वारा, सॉरी आईसीटी के द्वारा। तो चलिए एक एक करके हम इसको डिस्कस करते हैं कि आगे क्या प्रोसेस है ये। तो सबसे पहले तो हम समझते हैं कि एक्सपर्ट सिस्टम है क्या। बेसिकली एक्सपर्ट सिस्टम क्या है, नॉलेज बेस्ड सिस्टम है। एक कंप्यूटर प्रोग्राम डिजाइन किया गया है जो कि प्रॉब्लम सॉल्विंग का एक बिहेवियर है, एक प्रोग्राम है जिसमें विशेषज्ञ जो प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए अपनी राय देते हैं या एक्सपर्ट्स हैं जो अपनी नॉलेज को शेयर करते हैं नॉलेज बेस्ड डाटाबेस के साथ, नॉलेज बेस्ड सिस्टम के साथ, तो अपने डिसीजन देते हैं जिससे कि जो पर्सन को डिसीजन लेने में जो हेल्प मिल सके। एक्सपर्ट सिस्टम एक सॉफ्टवेयर है that attempts to reproduce the performance of one or more humans experts, most commonly in specific problem domain, and is a traditional application and or subfield of artificial intelligence. ये क्या है, एक्सपर्ट सिस्टम क्या है, एक सॉफ्टवेयर है जिसमें कि जो एक्सपर्ट्स हैं, एक या एक से ज़्यादा ह्यूमन एक्सपर्ट्स हैं जो जिनकी इंफॉर्मेशन को रिप्रोड्यूस किया जाता है, जो उनकी परफॉर्मेंस को रिप्रोड्यूस किया जाता है, उनको दोबारा से यूज किया जाता है, उनको प्रदर्शन किया जाता है, दोबारा से उनको यूज करने का प्रयास किया जाता है। ये एक यूँ कहें कि एक जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी है और कृत्रिम बुद्धि का है, उसका एक क्या है, उप क्षेत्र है, जो कि अपनी एक्सपर्ट राय देने में या कहीं एक एक्सपर्ट्स के द्वारा राय देने में, डिसीजन देने में एक हेल्प करता है ये system. Expert system are recognized as a appropriate technology because the address the problem of transferring knowledge and expertise from highly qualified specialist to less knowledgeable personnel. ये क्या है? जो एक विशेषज्ञ प्रणाली है, जो टेक्निक है, जो कि जो हाईली क्वालिफाइड हैं या हाईली एक्सपर्ट पर्सन है, उनकी जो नॉलेज है, जो लेस नॉलेजेबल पर्सन है, उन तक वो नॉलेज को क्या है पहुंचाया जाता है, उनके साथ नॉलेज को क्या किया जाता है, शेयर किया जाता है, उन तक नॉलेज को ट्रांसफ़र किया जाता है। ये सिर्फ आ, इसमें क्या होता है, अगर हम एग्रीकल्चर पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो इसमें रिसर्चर्स तो होते हैं जो एक्सटेंशन को, जो आ, अनुसंधान से लेके विस्तार तक, किसानों से विस्तार तक और किसानों से किसानों तक भी इसमें क्या है, नॉलेज को शेयर किया जाता है या इंफॉर्मेशन को शेयर किया जाता है। Okay, expert system present excellent in developing nation. It is a must be recognized that knowledge the very foundation of expertise is secure resource in developing nation. जो ये क्या है, एक विशेषज्ञ प्रणाली विकासशील देशों के लिए एक उपलब्ध सीमित विशेषताओं का बदलते प्रभाव दबाव से राहत के लिए उत्कृष्ट उपकरण प्रस्तुत करती है। जो हमारा देश क्या है, हमारी कंट्री क्या डेवलपिंग स्टेज में है, विकासशील देशों को जो भी उपलब्ध साधन है, जो टेक्नोलॉजी है, उनको आगे तक जो भी है सॉल्यूशन है जो प्रेजेंट करती है, प्रोवाइड करती है या प्रॉब्लम को सोल्व करने की राय प्रोवाइड करती है, एक तरह से कहें तो हम इसको। Expert system can help expand his vital resource to by making available in specific situation vital knowledge that increase the effectiveness of less experienced personnel. जो भी जो कम अनुभवी व्यक्ति हैं उनकी प्रभावशीलता को बढ़ाने में हेल्प करती है, उनको ज्ञान प्रदान करती है, उनको संसाधनों को यूज करने में, जो टेक्नोलॉजी है उसको यूज करने में या रिसोर्स को यूज करने में उनको आ, मदद करती है। एक्सपर्ट सिस्टम उनको मदद करता है प्रॉब्लम को सोल्व करने में, ताकि जो कम अनुभवी व्यक्ति हैं वो भी अपनी क्या प्रोडक्टिविटी को बढ़ा सके, अपनी कार्यशीलता को क्या है बढ़ा सकते, इफेक्टिवनेस दिखा सके। अब बात करते हैं expert system in agriculture. Agriculture production system has been involving into a complex business system required the accumulation and integration of knowledge and information from many diverse source. जो हमारा कृषि क्षेत्र है, जो जिस, जो कि एक जटिल प्रणाली है, एक या कहें जटिल व्यवसाय है, एक टफ टास्क है, एक कॉम्प्लेक्स बिजनेस है, जिसके की प्रोडक्शन के लिए जो जो भी स्रोत हैं, कृषि के उत्पादन की प्रणाली की जटिल जो स्रोत हैं, उनकी सूचना को संचय करना के लिए आवश्यकता है। उनके जो इंफॉर्मेशन है उनको एकीकरण करने के लिए एक जटिल प्रणाली है जो कि उनके लिए विकसित हो रही है, उनको ये इंफॉर्मेशन टाइमली प्रोवाइड कर रही है, या यूँ कहें कि जो कृषि से रिलेटेड एक प्रोसेस है, जो व्यवसाय है, उनके उत्पादन प्रणाली को इंक्रीज करने के लिए, इम्प्रूव करने के लिए एक्सपर्ट सिस्टम है जो कि काम कर रहा है, उनको हेल्प कर रहा है। In order to remain competitive, the modern farmer often relies on agriculture specialist and advisor to get information for decision making. जो आज का टाइम क्या है, कंपटीशन का टाइम है, प्रतिस्पर्धा का टाइम है, तो उसमें जो आधुनिक किसान है, जो मॉडर्न फार्मर्स है, वो क्या है, टाइम टू टाइम स्पेशलिस्ट और एडवाइज़र से इंफॉर्मेशन लेते रहते हैं ताकि वो डिसीजन ले सकें। डिसीजन लेने के लिए उनको कृषि विशेषज्ञों और सलाहकारों पर निर्भर रहना पड़ता है। तो कई बार क्या होता है, ये सलाहकार है जो मौजूद नहीं होते, या जब उनको आवश्यकता होती है तब वो उपलब्ध नहीं होते, तो वो टाइमली डिसीजन नहीं ले पाते। In order to aware, uh, alleviate this problem, expert system were identified as a powerful tool with extensive potential in agriculture. तो इस समस्या से बचने के लिए इस एक्सपर्ट सिस्टम का उपयोग किया जा रहा है। एक ही शक्तिशाली टूल के रूप में उभरा है जिसको पहचाना गया है, जो कि फार्मर्स की हेल्प करता है उस दौरान उनको डिसीजन लेने में, उनको नॉलेज लेने में और राइट टाइम पे सही गाइड करता है उनको एक्सपर्ट सिस्टम। इंपॉर्टेंस क्या है इस एक्सपर्ट सिस्टम की? Expert system are computer program that are different from conventional computer program as they solve problem by making making human reasoning process. विशेषज्ञ विशेषज्ञ प्रणाली कंप्यूटर प्रोग्राम है जो पारंपरिक कंप्यूटर प्रोग्राम से भिन्न होता है, क्योंकि वो मानव तर्क प्रक्रिया की नकल करके तर्क, विश्वास, अंगूठे पे विचार, अनुभव और नियमों पर भरोसा करके समस्याओं को हल करते हैं। जो कि जो ये एक्सपर्ट सिस्टम है, ये क्या है, जो कॉमन जो प्रॉब्लम सॉल्विंग का तरीका था उससे क्या है, डिफरेंट है।
In agriculture expert system are capable of integration of perspective of individual discipline such as plant pathology, entomology, horticulture and agriculture met, uh, meteorology into a framework that best address the type of ad hoc decision making required for modern farmer. जो Agriculture Expert System में प्लांट पैथोलॉजी है, एंटोमोलॉजी है, हॉर्टिकल्चर है, एग्रीकल्चर मौसम जैसे व्यक्तिगत डिसिप्लिन के दृष्टिकोण से एक फ्रेमवर्क में एकीकृत करने की में सक्षम है, जो आधुनिक किसानों के लिए निर्णय लेने में, उन्हें संबोधित करने में और अच्छी तरह से संबोधित करता है और उनको अच्छी तरह से गाइड करता है। Expert system can be one of the most useful tool for accomplishing the task of providing grower with day-to-day integrated decision support system need to grow their crops. जो ये विशेषज्ञ प्रणाली अपने फसलों को उगाने के लिए दिन प्रतिदिन एकीकृत निर्णय समर्थन के साथ उत्पादकों को प्रदान करने के, के कार्य को पूरा करने के लिए सबसे उपकरण उपयोगी उपकरण के रूप में हो सकता है। ये एक्सपर्ट सिस्टम जो है वो क्या है, जो फार्मर्स हैं, मॉडर्न किसान हैं, उनको डिसीजन लेने में, डे टू डे प्रोसेस को समझने में, विशेषज्ञों की राय लेने में उनको क्या करता है, हेल्प करता है, ताकि वो क्लियर डिसीजन ले सकें और काम आ, जो सही ढंग से काम कर पाएँ और एक आ, सही डिसीजन लेकर अच्छा मुनाफा कमा पाएँ। तो ये एक्सपर्ट सिस्टम उनके लिए इम्पोर्टेंट है। अब बात करते हैं components of expert system. Expert system के तीन कंपोनेंट्स हैं, information system, decision support system, diagnose system, crop doctor. Information system, information system क्या है, एक ए से लेकर जेड तक की information, technological and complementary information है, from A to Z to related crop, जो कि uh, जो भी तकनीकी जानकारियाँ हैं, जो सारी इंफॉर्मेशन है ए से लेके जेड तक इस इंफॉर्मेशन सिस्टम में मौजूद है। यह इमेज बेस्ड प्रेजेंटेशन है जो स्केलिंग अप और किसी भी समय पर सामग्री को अपडेट करने के लिए तैयार रखनर है, जो उपयोगकर्ताओं के लिए अनुकूल नेविगेशन है। जो यूजर्स हैं, यूजर इसका यूजर इंटरफेस है वो आसान है, जिससे कि जो यूजर हैं, जो जानकारी है उसको क्या है टाइमली अपडेट भी कर सकते हैं। यूजर फ्रेंडली नेविगेशन प्रोवाइड करता है, जिससे कि इन्फॉर्मेशन कलेक्ट भी कर सकते हैं वो, और कोई इन्फॉर्मेशन है जो अपडेट करने की ज़रूरत है तो उसको अपडेट भी कर सकते हैं। The static information system is highly useful for extensive official scientist, policy maker and administrators. जो स्थैतिक सूचना प्रणाली विस्तार अधिकारियों, वैज्ञानिकों, नीति निर्माताओं और प्रशासकों के लिए अत्यधिक उपयोगी है। जो इंफॉर्मेशन सिस्टम है, जो इन साइंटिस्ट है या ऑफिसर्स हैं, तो इनके लिए क्या है, जो पॉलिसी मेकर्स हैं उनके लिए क्या है, इम्पोर्टेंट है इंफॉर्मेशन सिस्टम। नेक्स्ट बात करते हैं डिसीजन सपोर्ट सिस्टम। इसकी बात हम लास्ट क्लास में कर चुके हैं कि ये किस तरह का सपोर्ट सिस्टम है जो कि डिसीजन लेने में हमारी क्या करता है, हेल्प करता है। A decision is a choice between alternative based on estimates of the values of those alternative according to the DSS has been design to get best possible option and decision by farmer themselves for day to day agriculture operation. जो फार्मर्स को हेल्प करता है डे टू डे ऑपरेशन में बेस्ट से बेस्ट डिसीजन लेने में उनकी क्या करता है, हेल्प करता है। इसके बारे में हम लास्ट क्लास में डिस्कशन कर चुके हैं, जो कि हर तरह की डिसीजन सपोर्ट सिस्टम प्रोवाइड करता है, climate, variety, nursery management, cultivation. इसके बारे में हम ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे, लास्ट क्लास में हम डिस्कस कर चुके हैं पूरा टॉपिक। तो नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं अपन, डायग्नोज सिस्टम या crop doctor. Crop doctor is a vital component in the expert system which act as artificial intelligence. जो क्रॉप डॉक्टर है, जो एक विशेषज्ञ प्रणाली का एक महत्वपूर्ण घटक है, जो कृत्रिम बुद्धिमत्ता का एक काम करता है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी का काम करता है। It's a picture and image based. ये क्या है, पिक्चर और इमेज बेस्ड सिस्टम है। It deal with the diagnose the pest disease and nutritional disorder affecting the selected crop. ये क्या है, चयनित फसलों को प्रभावित करने वाले कीट, बीमारियों, पोषण संबंधी विकारों के निदान से संबंधित है, उनकी डायग्नोज से संबंधित सिस्टम है। The first obvious sign is given as thumbnail image in the key visual symptoms, primary symptoms with multiple sub level secondary symptoms. जो प्रारंभिक प्राथमिक लक्षण है, जो दृश्य लक्षण है, जो प्राथमिक लक्षण है, और जो कई सारे स्तर के लक्षण है वो माध्यमिक लक्षण है, जिनको छवियों के रूप में या इमेज के रूप में रिप्रेजेंट किया गया है या दिखाया गया। Farmer by selecting the symptoms they will make conclusion on the cause for the damage, identification of the pest pathogens, nutritional disorder and control measure to be taken in the field. जो किसानों को लक्षण चयन करके या नुकसान के कारणों का पता कर कर उनकी रोगों, रोगजनों की पहचान कर कर पोषण संबंधी विकारों के क्षेत्र में जो भी विकार है उनके नियंत्रण के लिए उपाय करने में, उनको निष्कर्ष लेने में क्या करना है, हेल्प करते हैं। निष्कर्ष निकालने में उनको क्या करते हैं, हेल्प करते हैं, डायग्नोज करते हैं। ये एक डायग्नोज सिस्टम है जो कि एक तरह से क्रॉप डॉक्टर ही है जो उनकी हेल्प कर रहा है।
नेक्स्ट कंक्लूजन क्या है इसका? Expert system are knowledge based information tool that can be very effective in fast dissemination of agriculture technology. जो विशेषज्ञ प्रणाली आधारित सूचना उपकरण है जो कि कृषि प्रौद्योगिकी के तेजी से प्रसार के लिए बहुत प्रभावी हो सकता है। इसके कई फायदे भी हैं और नुकसान भी है। फायदों की बात करें अपन तो ये हमें कंटिन्यूसली आंसर देता है। एक्सपर्ट सिस्टम हमें रिपीटेडली आंसर प्रोवाइड करता है। जो ह्यूमन जो एक्सपर्ट हैं उनकी नॉलेज को इनकरेज करता है और उनकी नॉलेज को लोग पब्लिकली डिलीवर भी करता है। Never forget to ask question, ये कभी नहीं भूलता क्वेश्चनिंग करने में। और डिसएडवांटेज क्या है इसके लिए? इंफ्रास्ट्रक्चर की रिक्वायरमेंट होती है, नेटवर्क की आवश्यकता होती है, डेस्कटॉप की रिक्वायरमेंट होती है। और expert system does not use common sense. इसमें क्योंकि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यूज़ कर रहे हैं, कृत्रिम बुद्धि, तो इसलिए इसमें कॉमन सेंस की कमी होती है, तो ये अपने आप डिसीजन ले, जो इंफॉर्मेशन एक्सपर्ट देंगे उसके अकॉर्डिंग ही ये डिसीजन हमें प्रोवाइड कर देगा, खुद की तरफ से ये कोई डिसीजन प्रोवाइड नहीं करेगा। Reliability of tool in not guarantee, जो टूल प्रोवाइड कर रहा है वो रिलायबल होंगे कि नहीं होंगे इसकी कोई गारंटी हमें नहीं देता। यह किसानों को विस्तार, श्रमिकों को, मानव विशेषज्ञों को भौतिक उपस्थिति के बिना हाल के ज्ञान पर जानकारी प्राप्त करने में भी क्या करता है, मदद कर। लेकिन जो ये एक्सपर्ट सिस्टम है किसानों को इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है recently without having physical presence of human expert. जिस तरह से हमने स्टार्टिंग में बात की थी कि जो मॉडर्न किसान है वो किसी न किसी एक्सपर्ट पर, नॉलेजेबल पर्सन पर डिपेंड रहते हैं, लेकिन जब उनको ज़रूरत होती है तो वो अवेलेबल नहीं होते, तो उस दौरान ये एक्सपर्ट सिस्टम उनकी हेल्प करता है, उनको डिसीजन लेने में क्या करता है, हेल्प करता है। तो ये की पिक्चर के रूप में मैंने एक शो किया है, कॉम्प्लेक्स फार्म सिस्टम है जो कि एक्सपर्ट सिस्टम के आ, की सहायता से, डिसीजन सपोर्ट के सहायता से बेस्ट रिजल्ट लेने में उनको हेल्प मिल रही है। क्रॉप जो भी है आ, ये जो बेस्ट फ्रूट क्वांटिटी है उनको इंक्रीज करने में उनकी क्या कर रहा है, हेल्प कर रहा है ये एक्सपर्ट सिस्टम। तो एक ही और डायग्राम के थ्रू एक सेंट्रल डाटाबेस होता है जिसके थ्रू फार्मर्स एसएमएस के थ्रू, आईवीआर के थ्रू, स्मार्टफोन ऐप के थ्रू, वेबसाइट के थ्रू एग्री एक्सपर्ट से क्या है अपनी इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हैं, उनसे डायरेक्ट इंटरेक्ट कर सकते हैं या एफसी के थ्रू इंटरेक्ट कर सकते हैं और इंफॉर्मेशन ले सकते हैं, डिसीजन ले सकते हैं, जानकारी ले सकते हैं। तो कई सारे एक्सपर्ट सिस्टम्स हैं, जैसे राइस डॉक्टर है जो राइस के बारे में जानकारी देते हैं, उनकी बीमारियों के बारे में जानकारी प्रोवाइड करते हैं। गेहूँ डॉक्टर है, टोमेक्स्ट है जो टमाटर संबंधी एक्सपर्ट सिस्टम है। लाइमेक्स है जो लाइम संबंधी, नींबू के संबंधी कल्टीवेशन संबंधी एक्सपर्ट सिस्टम है। मैनेची राइस क्रॉप है जो राइस क्रॉप से संबंधित है। सी मैगी जो कि एक माइक्रो कंप्यूटराइज प्रोग्राम है फॉर सनफ्लावर। तो सोया बग है जो सोयाबीन से रिलेटेड एक्सपर्ट सिस्टम है। तो काफ़ी सारे एक्सपर्ट सिस्टम हैं जिनको हम यूज़ करके डिसीजन ले सकते हैं, जानकारी ले सकते हैं और बेस्ट से बेस्ट रिजल्ट ले सकते हैं। बेसिकली एक्सपर्ट सिस्टम है जो कि हमें एक एक्सपर्ट की तरह हमें गाइड कर रहा है, हमें जानकारी दे रहा है जिससे कि हम टाइमली सही डिसीजन ले सकें। तो होप सो कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, टॉपिक अच्छे से समझ में आया होगा। थोड़ा हम फास्ट चल रहे हैं क्योंकि आपके एग्जाम नज़दीक है, सिलेबस हमें कंप्लीट करना है, तो इसलिए थोड़ा सा फास्ट लेके हम इसको कवर कर रहे हैं। तो इसको वीडियो को दो तीन बार देखें, स्लाइड को रीड करें ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब सब्सक्राइब करें। Thank you.